नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं yogesh vyas, computer digiclass में आप सभी का स्वागत है। आज के lecture नंबर एक सौ सत्तानवे और computer टिप्स के lecture नंबर इकतीस में हम देखेंगे कि फ्रेंड्स ऑनलाइन एग्जाम कैसे बनाएं। GoogleForm में ऑनलाइन एग्जाम बनाने के बाद Automatic certificate student को कैसे पहुंचा जाए और बनाई हुई एक बार की एग्जाम बार बार यूज कैसे करेंगे। तो चलो फ्रेंड, कंप्लीट गाइडेंस हम ये वीडियो में लेने वाले हैं। तो चलो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ऑनलाइन एग्जाम बनाने के लिए जब हम शुरुआत कर ही रहे हैं तो सबसे पहले आपको आपके गूगल अकाउंट में लॉगिन होना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हम GoogleForm के जरिए ये ऑनलाइन एग्जाम बनाने वाले हैं। चलो मैं मेरे गूगल अकाउंट में लॉगिन हो चुका हूँ। गूगल अकाउंट में लॉगिन होने के बाद जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे आपको ड्राइव ऑप्शन दिखाई देगा। मैं अभी मेरे ड्राइव में ही हूँ, आप देख रहे हो मैंने अभी ड्राइव ओपन करके रखी हुई है। चलो इतना हो जाने के बाद हम शुरू करेंगे न्यू पर। जैसे न्यू पर हम क्लिक करेंगे बहुत सारे ऑप्शन ओपन होंगे। वह हमें मोर में जाना है। मोर पर हमें GoogleForm का एक ऑप्शन दिखाई देगा। GoogleForm पर क्लिक करने से नई टैब में हमारा GoogleForm ओपन होगा। चलो GoogleForm ओपन हो चुका है। सबसे पहले GoogleForm को यह हम नेम दे देंगे। हम लगाएंगे test of English S T D six. चलो हमने ये जैसे हमें हमने हमें याद है इस तरह से हमने लिख लिया है। ये हमारे GoogleForm का नेम बन चुका है। जो नेम यहाँ बनता है वही यहाँ पर बन जाता है, लेकिन आप यहाँ चेंज कर सकते हो। चलो ये हमने दे दिया। हम यहाँ डिस्क्रिप्शन भी दे सकते हैं कि को, कौन सी एग्जाम है, किस तरह से करना है, क्या क्या करना है, वो सब भी आप जो भी सूचनाएं लिखना चाहो वो सूचनाओं यहाँ डिस्क्रिप्शन में आप दे सकते हो। चलो मुझे कोई सूचना भी नहीं लिखनी। चलो ये हो जाने के बाद सबसे पहले हम सेटिंग में चले जाएंगे। यहाँ सेटिंग ओपन होगा। हम यहाँ सेटिंग में जाएंगे। एक दो और तीन सेटिंग है। सबसे पहले जनरल में हम कलेक्ट ईमेल एड्रेस पर टिक मार्क ऑन रखेंगे ताकि जो भी हमारे एग्जाम देने वाला हो वो उनका ईमेल एड्रेस हमें मिल जाए। फिर यहाँ टिक मार्क करेंगे see summary chart and text response. हम एडिट वाला ऑफ रखेंगे, ये ऑन रखेंगे। प्रेजेंटेशन में चले जाएंगे, शो प्रोग्रेस बार हम ऑन रखेंगे ताकि जो रिस्पॉन्स देने वाला, एग्जाम देने वाला है वो देख सके वो कहाँ पहुंचा है, प्रोग्रेस बार उसे दिखे। शफल क्वेश्चन ऑर्डर हमें नहीं करना है, हम जो ऑर्डर में क्वेश्चन देते हैं वही ऑर्डर में जाना चाहिए, इसलिए हम शफल क्वेश्चन ऑर्डर यहाँ ऑन नहीं रखते। Show link to submit another response नहीं, हमें अनदर रिस्पॉन्स ऐड करने के लिए लिंक नहीं देनी है तो हम यहाँ से टिक मार्क ऑन निकाल देंगे, वरना ये लिंक हमें जब सबमिट करते बाद में दिखाई देती है।
यहाँ कंफर्मेशन मैसेज, अगर आप कुछ नहीं लिखते तो यहाँ जो हाईलाइट होकर दिख रहा है वही मैसेज आएगा, हम वही रहने देते, या तो हम लिख देते हैं टेस्ट सबमिटेड। चलो हमने इस, इस तरह से लिख दिया। फिर क्विजिस में चले जाएंगे। ये इंपॉर्टेंट पार्ट है सेटिंग का, ये इंपॉर्टेंट पार्ट्स को आप अच्छी तरह से फॉलो करो फ्रेंड्स। यह हम मेक this a quiz, हमें इसे क्विज बनाना है तो इस तरह से क्विज बना देंगे। और रिलीज ग्रेड इमीडिएटली रखना है। फिर response can see missed question yes, correct answer yes, point of value yes, हम ये सब ऑन रखेंगे। और अब हमें क्या करना है, सेव करना है। जैसे हम यहाँ पर सेव कर देंगे, इस तरह से हमारा जो टेस्ट थी वो इस तरह से बन जाएगी। अब दूसरी चीज है यहाँ पर थीम, कस्टमाइज थीम कर सकते हो। चलो मैं यहाँ से ग्रीन कलर के थीम सिलेक्ट करता हूँ और ग्रीन कलर में भी यही एक कलर मैंने सिलेक्ट कर लिया। हेडर इमेज भी दे सकता हूँ। मैंने मुझे थीम में से अगर सिलेक्ट करनी हो तो थीम में से ले सकता हूँ, और वहां से नहीं लेना है तो आप अपनी तरीके से अपलोड भी कर सकते हो, और पहले से अपलोड किए हुए कोई फोटोज हो वहां से भी ले सकते हो। चलो हम थीम में से ही ले लेंगे। वर्क एंड स्कूल है तो वर्क एंड स्कूल में ले लेते हैं। और चलो लगा देते कोई अच्छा सा जो हमें अच्छा लगे वो। चलो हमने लगा दिया, ये कौन सी है, ये ले ली, इंसर्ट कर दिया। आप देख रहे हो हेडर इमेज अब यहाँ ऐड हो चुके। चलो ये हेडर इमेज ऐड हो चुके। आप आपकी शाला का कोई इमेज हो वो भी लगा सकते हो, कुछ भी यहाँ लगा सकते हो। चलो हमने लगा दिया है। हम थीम थीम यहाँ से बंद कर देंगे। ये चलो थीम हो चुका है, ये सारी सेटिंग हो चुकी है। अब हमें ये हो चुका है। अब सबसे पहले हम सेक्शन ऐड करेंगे। हमने सेक्शन ऐड कर दिया, ये सेक्शन वन है और यहाँ से सेक्शन टू। सेक्शन टू में हम लिख देंगे स्टूडेंट इंफॉर्मेशन। हमने स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन दे दी। चलो स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन में हमें क्या देना है, सबसे पहला क्वेश्चन, यह क्वेश्चन आप देखो यहाँ क्वेश्चन बाय डिफॉल्ट होता है, हम यहाँ लिख देंगे स्टूडेंट नेम। स्टूडेंट नेम में हम क्या लिखेंगे, बहुत सारे टाइप है, शॉर्ट आंसर, पैराग्राफ, इस तरह से हम वहां शॉर्ट आंसर सिलेक्ट करेंगे। और रिक्वायर है तो टिक यहाँ से ऑन रखेंगे, यस रिक्वायर्ड है। अगर कोई वैलिडेशन रखना चाहते हो तो यहाँ से आप वैलिडेशन रख सकते हो, डिस्क्रिप्शन भी लिख सकते हो, आ, क्या लिखना है वो भी, और रिस्पॉन्स वैलिडेशन भी यहाँ सेट कर सकते हो, लेकिन हमें कोई जरूरत नहीं है अभी, तो हम रहने देते हैं। चलो ये पहला क्वेश्चन हो गया स्टूडेंट का नेम, यहाँ स्टूडेंट नेम लिखेगा। अब हम यहाँ पर एड क्वेश्चन पर क्लिक करेंगे, दूसरा क्वेश्चन आएगा, हम लिखेंगे स्टैंडर्ड, स्टूडेंट को स्टैंडर्ड लिखना है। हम मल्टीपल चॉइस दे सकते हैं या तो शॉर्ट आंसर भी दे सकते हैं, मल्टीपल चॉइस भी दे सकते हैं। चलो हमने मल्टीपल चॉइस में ये सिलेक्ट कर लिया। हमें ऑप्शन देना है क्या, या तो ये सिक्स वाला दे सकता है और ये सेवन वाला भी दे सकता है और ये एट वाला भी दे सकता है, क्योंकि ये कॉमन जैसी है तो तीनों दे सकते हैं। इन्हें भी रिक्वायरमेंट में ऑन रखेंगे। चलो ये हो चुका है। अब हम और एक क्वेश्चन यहाँ पे ऐड करते हैं, यहाँ से करते हैं, या तो आप कॉपी कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ डुप्लीकेट पर क्लिक करूंगा, आप देख रहे हो स्टूडेंट नेम, स्टैंडर्ड और यहाँ आ चुका है। हम यहाँ लिख देंगे क्लास। चलो क्लास लिख दिया। हम यहाँ लिखते हैं ए, जैसे जितने क्लास आपके स्कूल में हो इस तरह से लिख सकते हो ए बी सी। चलो और एक बाकी है, हम चौथा क्वेश्चन यहाँ ऐड कर सकते हैं, रोल नंबर। चलो हमने रोल नंबर ऐड कर दिया। हम शॉर्ट आंसर लिख सकते हैं, लेकिन रोल नंबर में हमें वैलिडेशन देना होगा। क्या देंगे? यहाँ से आप वैलिडेशन ऑन हो चुका है, आप वैलिडेशन इस तरह से ऑन करेंगे, आपको यहाँ वैलिडेशन दिखाई देगा। वैलिडेशन में क्या लिख सकता है, वो टेक्स्ट लिख सकता है, नंबर लिख सकता है, लेंथ क्या रखना है, हम नंबर रखते हैं। और नंबर कहाँ से कहाँ रखेंगे, कोई भी आ सकता है, बिटवीन रख देंगे। हमारे क्लास में एक नंबर से शुरू होकर फिफ्टी तक स्टूडेंट है तो हम वो लिख देंगे। चलो ये हो चुका है, ये हमारा काम हो चुका, हमारी इंफॉर्मेशन हमने ले ली। और हम एक और एक सेक्शन ऐड करेंगे यहाँ से, ऐड सेक्शन, सेक्शन थ्री है। सेक्शन थ्री में हम सूचना देंगे कुछ इस तरह से। चलो ये सूचना हमने दे दी कि fill the blank using given word am is are was were, इससे आपको ये फिल करना है। अब ये सेक्शन के अंदर, जैसे सेक्शन थ्री के अंदर हम एक क्वेश्चन ऐड करना है तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे ऐड क्वेश्चन पर, इसलिए सेक्शन थ्री में क्वेश्चन ऐड होगा। चलो हम पहला क्वेश्चन टाइप करते हैं। चलो हमने पहला क्वेश्चन टाइप कर दिया है। हम अब हम ऑप्शन में क्या लिखेंगे, ऑप्शन में लिख सकते हैं हम। चलो हम दो ऑप्शन देते हैं, पहला होगा इज और दूसरा होगा वॉज और तीसरा ऑप्शन होगा वेर और चौथा ऑप्शन है आर. चलो हमने चार ऑप्शन दे दिए। फ्रेंड्स ये चार ऑप्शन हमने दे दिए। अब हम यहाँ क्विज ऐड करनी है, हमें यहाँ क्विज लगाना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ लास्ट में देखो यहाँ पर आंसर की, यहाँ हमें क्लिक करना है। जैसे आंसर की पर यहाँ पर क्लिक करके आंसर की पर इस तरह से पूछा जाएगा कितने मार्क्स रखने ये क्वेश्चन के। चलो हमने लिख दिया एक मार्क्स, हमने एक मार्क्स लिख दिया। अब पूछा जाएगा कि करेक्ट आंसर कौन सा है, तो हम लिखेंगे इज, ये सिलेक्ट कर लिया, ये हमारा करेक्ट आंसर है। और यहाँ से हम डन करेंगे, नीचे देखो डन, हमने डन कर दिया।
ये पहला क्वेश्चन खत्म हो चुका है। ऐसा ही दूसरा क्वेश्चन अगर हमें बनाना है तो हमें क्या करना होगा, डुप्लीकेट पर क्लिक करेंगे, दूसरा क्वेश्चन मिल जाएगा और दूसरा क्वेश्चन हम टाइप करते हैं। चलो दूसरा क्वेश्चन मैंने टाइप कर लिया है। हम ऑप्शन यही रखने वाले हैं, लेकिन आंसर शीट में क्या चेंज करने के ये ये वाला नहीं रहेगा, ये वाला ऑप्शन रहेगा। चलो हमने डन कर दिया, ये हो चुका है। अब हम तीसरा क्वेश्चन इसी टाइप का है, इसलिए हम डुप्लीकेट बनाते हैं और तीसरा क्वेश्चन टाइप करेंगे। तीसरा क्वेश्चन टाइप कर लिया, लेकिन यहाँ हम ऑप्शन चेंज करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे चेंज कर देंगे। हम यहाँ पर ऑप्शन में एम भी लिखना चाहते हैं, हमने लिख दिया। अब हम आंसर की में जाएंगे, मार्क्स ऐड करेंगे और राइट आंसर कौन सा है वही लिखेंगे। My friends are here today, हमने राइट क्वेश्चन ये है, हमने डन कर दिया। तो इस तरह से एक दो तीन, तीन क्वेश्चन हो चुके हैं। चलो और दो क्वेश्चन ऐड कर देंगे। चलो फ्रेंड्स, मैंने पांच क्वेश्चन यहाँ यूज कर ऐड कर दिया है, लेकिन हम यहाँ ये भी करेंगे, ये रिक्वायरमेंट है तो ये कंपलसरी ऐड करेंगे, यहाँ रिक्वायर करना है। और ये क्वेश्चन को सिलेक्ट करेंगे और इसे भी हम रिक्वायरमेंट कंपलसरी है। दूसरा क्वेश्चन सिलेक्ट करेंगे, उससे भी रिक्वायरमेंट रखेंगे। चौथा क्वेश्चन सिलेक्ट करेंगे, वहां भी रिक्वायरमेंट है। और पांचों क्वेश्चन और वो कंपलसरी है, सब पांचों एक कंपलसरी है। इस तरह से हमने सेट कर दिया है। चलो फ्रेंड, इनके बाद और एक सेक्शन ऐड करके आप अपना और टाइप के एग्जाम ऐड कर सकते हो, लेकिन अब सैंपल है इसलिए हम यहाँ रुकते हैं। चलो अब हम क्या करना है, ये तो हो चुका, एग्जाम बन चुके हैं और आप यहाँ पर जाके प्रीव्यू भी देख सकते हो। आपकी एग्जाम कुछ इस तरह से दिखेंगी। और एक सेटिंग करना है जो इंपॉर्टेंट सेटिंग है, और वो सेटिंग है ऑटोमेटिकली वहां जाना चाहिए सर्टिफिकेट पास होने के बाद। वो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले आपको और एक चीज करनी है। आपको यहाँ सेंड के पास और मेरे प्रोफाइल के पास यहाँ तीन डॉट दिख रहे हैं, आप देख रहे हो मेरा कर्सर जहां पर है वहां तीन डॉट दिख रहे हैं, वहां पर क्लिक करेंगे, आपको एड ऑन इस तरह से एक ऑप्शन दिखाई देगा, एड ऑन, वहां क्लिक करेंगे। इसलिए आपके सामने और एक सेटिंग ओपन होगा एड ऑन का, जो यहाँ पर जी स्यूट मार्केट प्लेस ओपन होगा। हमें यहाँ सर्टिफाई लिखना है, सर्टी इतना लिखने पर सर्टिफाई आ गया। देखो इस तरह से ये आ चुका है। यहाँ क्लिक करेंगे, जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने सर्च होकर आया, ये क्लिक करना है। जैसे हम उन पर क्लिक करते हैं इंस्टॉल होने के लिए बोल रहे हैं, हमें इंस्टॉल करना है। जैसे हम यहाँ इंस्टॉल करेंगे, कंटिन्यू पूछा जाएगा, हम कंटिन्यू करेंगे।
जैसे हम कंटिन्यू करेंगे एक छोटा सा फॉर्म आपके सामने ओपन होगा और वो फॉर्म में पूछ रहा पूछा जाएगा कि कौन से कहाँ पर ऐड करना है computer digiclass में। हम यहाँ टिक मार्क सिलेक्ट करेंगे तो ये अकाउंट में एड ऑन ऐड होगा, लेकिन एड ऑन ऐड होने से पहले आपके पास कुछ परमिशन पूछी जाएगी, वो सब पढ़ लेना। पढ़ने के बाद आपको यहाँ अलो करना है। जैसे आप अलो करेंगे वो परमिशन अप्लाई होने के बाद ये सर्टिफिकेट computer digiclass नाम के ईमेल के भीतर ये ऐड हो जाएगा। आप देख रहे हो प्रोसेस हो रही है, थोड़ी देर लगेगी फ्रेंड्स। अगर आप मोबाइल में यूज करते हो तो भी देर लगेगी। ये इस तरह से हो चुका है, अब हम डन कर देंगे। और मार्केट जी सूट है, ये जी सूट मार्केट प्लेस को हम क्लोज कर देंगे, ये क्लोज हो चुका है। फ्रेंड्स अब आप गौर कीजिए, सेटिंग था, प्रीव्यू था, थीम था, लेकिन ये एड ऑन नहीं था, लेकिन अब एड ऑन नया आ चुका है। अब हम एड ऑन पर क्लिक करेंगे। एड ऑन पर क्लिक करने से सर्टिफाई का ऑप्शन दिखाई देगा। इस सर्टिफाई ऑप्शन पर क्लिक करने से आपके सामने इस तरह से ऑप्शन आएंगे, show certifying control, show certifying control हम जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से सर्टिफाइंग ऑन होकर आएगा। आप देख रहे हो पास वाले थंबनेल में जहां मेरा ये कर्सर मूव हो रहा है वहां पर सर्टिफाइंग का सेटिंग ओपन हो रहा है। Accept the term of service ये ऑन करने के बाद सर्टिफाइंग के कुछ सेटिंग्स आपके सामने ओपन होंगे। सबसे पहला है status, certificate certification is off है, हम टर्न ऑन करेंगे। प्लीज वेट, टर्न हो रहा है, जब तक टर्न नहीं हो रहा है आपको वेट करना होगा। जैसे टर्न हो जाएंगे तो हम आगे काम कर सकते हैं। चलो ये सर्टिफिकेट is on, ये ऑन हो चुका है। अब रिकॉर्ड, सर्टिफिकेट रिकॉर्ड्स अगर पहले भेजे होंगे तो वो होगा, लेकिन यहाँ पर कोई नहीं होगा क्योंकि हम शुरुआत कर रहे हैं अभी। चलो पासिंग मार्क्स कहाँ से रखना है, कितने रखना है, चलो हम रखते हैं फोर्टी, फोर्टी रखेंगे, पासिंग मार्क्स हमारा फोर्टी रहेगा। और टेम्पलेट यूज करना है गोल्डन, किस तरह से कौन कौन से टेम्पलेट यूज करने हैं आप ले सकते हो। यहाँ बाय डिफॉल्ट गोल्डन रहता है, रेड रिबन। और प्रीव्यू देखना चाहो तो आप प्रीव्यू भी देख सकते हो। तो ये जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे आपके सामने सारे सर्टिफिकेट प्रीव्यू में दिखेंगे। चलो ये ब्रोज फ्रॉम है, ये गोल्डन है, इस तरह से आपको दिखेंगे। आपको कौन सा रखना है आप यूज कर सकते हो। हम सिलेक्ट करेंगे और स्माइली रिबन सिलेक्ट कर लिया, सेविंग your changes, यहाँ चेंजेस हो रहा है। अगर एडवांस में चले जाओगे, मोर एडवांस में जाने के बाद कुछ इस तरह से ऑप्शन आपके सामने दिखाई देंगे। अगर आप ये सेटिंग करना चाहो तो कर सकते हो इस तरह से, जो सेटिंग ओपन होते हैं यहाँ से।
Message show upon submission, test submitted, ये सही है, हमें कुछ नहीं करना है। अलो सी सी वाई अदर आइडेंटिफायर नहीं करना है तो रहने दो, हमें नहीं करना है। सेंडर कौन है, email option, name of sender, subject, और ये भी लिखना चाहो तो लिख सकते हो, लेकिन हमें अभी नहीं लिखना है। सेंड एज पी डी एफ करना है या इमेज भेजना है, चलो हम इमेज रखते हैं, हम इमेज भेजना चाहते हैं। शेयर वाया ईमेल करना है या गूगल ड्राइव करना है, हम ईमेल ही रखते हैं और सेव चेंजेस पर क्लिक करते हैं। चलो यह सर्टिफाई का सेटिंग हो चुका है, अब सर्टिफाई हम यहाँ हम क्लोज कर देंगे। चलो अब अब पूरी तरह से हमारी एग्जाम प्रिपेयर हो चुके हैं, ये हमारी एग्जाम बन चुकी है। अब हमें क्या करना है, ये एग्जाम को हमें सेंड करना है। तो सब लास्ट वाला टास्क कहाँ रह गया हमारा, ये सेंड वाला। जैसे हम सेंड पर क्लिक करेंगे हमारे सामने सेंड फॉर्म का ऑप्शन ओपन होगा। कलेक्ट ईमेल रिस्पॉन्सेस, यस हमने तो रखा ही है इसलिए ये ओपन होगा। तीन ऑप्शन है सेंड वाया तीन, वन टू और थ्री ऑप्शन है। पहला है ईमेल, आपको सबके ईमेल यहाँ लिखने हैं और आप जैसे ऐड करोगे सारे ऐड हो सबको मिल जाएगा। दूसरा ऑप्शन है सेंड वाया लिंक, ये लिंक है, बहुत लंबी लिंक है। अगर यह शॉर्ट you R L पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने शॉर्ट लिंक हो जाएगी, इसे आप कॉपी कर सकते हो। और तीसरी बात है यह एम्बेडेड एच टी एम एल, तो हम एच टी एम एल के बारे में ज्यादा नहीं जानते हैं तो हमें वो नहीं करना, हम ये लिंक वाला यूज करेंगे। शॉर्ट यू आर एल लेंगे, कॉपी इससे करेंगे। चलो ये कॉपी हो चुका है, चलो ये फॉर्म मेरा बन चुका है। अब मुझे क्या करना है, ये फॉर्म को मुझे ओपन करना है। तो चलो हम और एक ब्राउजर ओपन करते हैं और वहां ये फॉर्म की पेस्ट हम करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। आप देख रहे हो जैसे लिंक पर कोई क्लिक करेगा ये लिंक ओपन होगी। आप व्हाट्सएप के जरिए, मेल के जरिए, किसी भी तरह आप स्टूडेंट तक इसे पहुंचा सकते हो। हमने ये पहुंचा दिया। सबसे पहले क्या लिखेंगे, ईमेल एड्रेस कंपलसरी है तो हमें लिखना होगा। हम लिख देते हैं computer digiclass at the rate Gmail dot com का ईमेल एड्रेस क्यों हम लेंगे, क्योंकि हमें सर्टिफिकेट भेजना है इसलिए। अब नेक्स्ट पर क्लिक करना है। Standard six Gujarati English chapter one आया। स्टूडेंट का नाम हम लिख देंगे yogesh vyas. कोई भी लैंग्वेज में लिखे स्टूडेंट, हमें मना नहीं करना है। स्टैंडर्ड यहाँ सिक्स सिलेक्ट कर सकते हैं, सेवन एट, क्योंकि बहुत आसान क्वेश्चन है ना इसलिए हम यह कर सकते हैं। तो सिक्स ले लेंगे, बी क्लास ले लेंगे, रोल नंबर हम लिख देंगे टेन ट्वेंटी थ्री। चलो अब नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से ऑप्शन होंगे। टुडे is Saturday, तो यहाँ is right. चलो अब यस्टरडे ब्लैंक फ्राइडे, वॉज, यह my friend खाली जगह here today, my friend friends are here today. यहाँ हम लेंगे वेर। uh, चलो हमने यहाँ पे इज एक गलत आंसर हम भी देंगे। चलो ये हो चुका है। यहाँ प्रोग्रेस बार भी देख रहे हो, थ्री ऑफ थ्री हो चुका है। अब मुझे सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे मैं सबमिट पर क्लिक करता हूँ ये हो चुका है। चलो यहाँ व्यू स्कोर और सी प्रीवियस रिस्पॉन्स और टेस्ट सबमिटेड इस तरह से हो चुका है। अब मुझे व्यू स्कोर करना है। जैसे मैं व्यू स्कोर करूंगा, आप देख रहे हो व्यू स्कोर इन यहाँ मिल जाएंगे मुझसे। स्टूडेंट इंफॉर्मेशन में तो कुछ नहीं था, यहाँ देखो उसे क्या मिला, वन में से वन मार्क्स मिल चुके हैं। यह आंसर सही था, ये आंसर भी सही था, इसलिए यहाँ ग्रीन कलर और इस तरह दिख रहा है। यहाँ भी था, वन में से वन मिला है, लेकिन ये आंसर गलत था, इसलिए वन में से जीरो मिला है और रॉन्ग आंसर ये है और राइट आंसर यह था, ये दिख रहा है। और यहाँ पर भी ये रॉन्ग आंसर था, यहाँ पर राइट आंसर ये है, तो ये वन में से वन नहीं मिलता। तो इस तरह इसे तीन में पांच में से तीन सही हुए हैं। चलो ये स्कोर भी ये देख सकते हैं। अब क्या करना है, कोई नहीं, यहाँ पे हम क्लोज कर देंगे तो हमें मिल चुका है। अब हमें जाना है मेल के जरिए, थोड़ी देर में हमें वो सर्टिफिकेट मिल जाएगा, तो हम वो देखने के लिए जाएंगे सर्टिफिकेट मिला है कि नहीं मिला है। तो सर्टिफिकेट देखने के लिए हम चले जाएंगे हमारे जीमेल अकाउंट में। चलो हम जीमेल ओपन कर देंगे। ये हमने जीमेल ओपन कर दिया। ये जीमेल ओपन करेंगे, आपको देख रहे हो your certificate is here for standard six. हम क्लिक करेंगे, हमें यहाँ इमेज इस तरह से मिला हुआ है। जैसे क्लिक करेंगे आप देख रहे हो ये ये सर्टिफिकेट मुझे ऑटोमेटिकली मिल चुका है। कितने स्कोर हुआ, सिक्सटी परसेंट हुआ। इस तरह से आप सर्टिफिकेट भी स्टूडेंट गेट कर सकता है। चलो फ्रेंड्स, अब एक और एक लास्ट बात करेंगे। ये हमारा test of English standard six, ये हमारा टेस्ट था। अब इसे हम क्लिक करेंगे। अब और अब हम देखना है, अब हमें देखना है रिस्पॉन्सेस। जैसे क्वेश्चन के जगह पर रिस्पॉन्सेस में चले जाएंगे, आपको इस तरह से रिस्पॉन्स मिल चुका है। देखो ये रिस्पॉन्स आपको मिला है, कितने कौन कौन से कितने क्वेश्चन में कितने मार्क्स पाए हैं, कौन कौन स्टूडेंट ने किया है, क्या क्या किया है, कौन से आंसर में कितना परसेंटेज हुआ है, वो सब आप यहाँ देख सकते हो। ये हुआ समरी, और क्वेश्चन के क्वेश्चन वाइज भी देख सकते हो। इस तरह से स्टूडेंट के नेम सिलेक्ट करते हो तो इस तरह से हो चुका है क्वेश्चन। हमने सिलेक्ट किया टुडे सैटरडे। ये एक क्वेश्चन में कौन से कितने राइट है कितने रॉन्ग है, इस तरह से आपको मिल जाएगा। और तीसरा है इंडिविजुअल।
स्टूडेंट वाइज आप देख सकते हो कि yogesh vyas को किन कौन से किन किन से कितने हुए थे, ये रिस्पॉन्स भी दे सकते हो। और एक तरीका भी है, और एक तरीका है यहाँ गूगल शीट पर क्लिक करने से, यहाँ तीन डॉट में जाओगे, इस तरह से ओपन होगा कि आप सी एस वी में भी कर सकते हो, डिलीट करते हो रिस्पॉन्स, और प्रिंट ऑल रिस्पॉन्स प्रिंट भी कर सकते हो, और get email notification for new response ये भी सेटिंग ऑन कर सकते हो। ये सारे सेटिंग यहाँ ऑन रहेंगे। और यहाँ पर जो क्रिएट स्प्रेडशीट, यहाँ पर क्लिक करेंगे, आपके सामने क्रिएट स्प्रेडशीट ओपन हो जाएगी। हम नेम क्या रखना चाहते हैं, यही यही नेम हम रखेंगे। और जैसे क्रिएट करेंगे, आप देख रहे हो क्रिएट शीट ओपन हो रही है, ये ओपन हो रही है, क्रिएट शीट ओपन हो गई, आपके सामने शीट ओपन है। देखो आ, कितने बजे ये टाइम है, ईमेल एड्रेस क्या है, स्कोर कितना हुआ, क्या नाम है, कौन से क्वेश्चन का कौन सा आंसर दिया था, वो भी सारे आप देख रहे हो। और एक दोनों आपके यहाँ सेव हो जाएंगे, आप देख रहे हो। Test of English standard six के रिस्पॉन्स की ये गूगल शीट है और ये फॉर्म है। चलो और एक तरीका बता करते हैं हम, ये GoogleForm को हम क्लोज कर देंगे। ये test of English standard six है, हम राइट क्लिक करेंगे, make a copy, make a copy पर क्लिक करेंगे। जैसे कॉपी पर क्लिक करेंगे आपके सामने यही GoogleForm की एक और एक कॉपी बन जाएगी। देखो ये GoogleForm की और एक कॉपी बन चुकी है। हम राइट क्लिक करेंगे और रीनेम करने वाले हैं, हम रीनेम करेंगे copy of test standard six से, अब हम लगा देंगे स्टैंडर्ड सेवन। ओके प्रेस कर दिया। चलो अब ये स्टैंडर्ड सेवन की बन चुकी है। अब ये डबल क्लिक करेंगे, स्टैंडर्ड सेवन के लिए नई बन चुकी है। अब हमें क्या करना है, कुछ नहीं करना है, सिर्फ ये यहाँ से हमें और थोड़ा सा चेंजेस करना है। सिक्स की जगह सेवन लिखेंगे, अगर चैप्टर कोई चेंज हो तो चैप्टर थ्री तो चैप्टर थ्री लिखेंगे। बाकी सारी सेटिंग इस तरह से रहेगी, स्टूडेंट इंफॉर्मेशन यही रहेंगे। सेक्शन थ्री में यहाँ से आपको चेंज करना है तो यहाँ से सिर्फ क्वेश्चन चेंज करो। जैसे क्वेश्चन चेंज कर दोगे तुरंत आपकी एग्जाम रेडी हो जाएगी। फिर आपको कहाँ जाना है, सर्टिफाई में, क्योंकि सेटिंग सारे अप्लाई हुए हैं, सेटिंग सारे अप्लाई, देखो सारे सेटिंग है, क्विजेस ऑन है, सारे सेटिंग ऑन है, सिर्फ सर्टिफाई में जाना है। सर्टिफाई पर क्लिक करेंगे, शो सर्टिफाई कंट्रोल्स पर क्लिक करेंगे, आपके सामने सर्टिफाई का ये डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। जैसे सर्टिफाई ओपन होता है आपको सिर्फ सर्टिफिकेट टर्न ऑन करना है। किसके लिए? ये एग्जाम के लिए आपको सर्टिफिकेट टर्न ऑन करना है। जैसे आप सर्टिफिकेट को टर्न ऑन करते हैं, ये तो प्लीज वेट आ रही है, आप सर्टिफिकेट ऑन होने तक हमें होल्ड करना होगा। चलो ये हो चुका। हम पासिंग मार्क्स यहाँ रख देंगे फिफ्टी, चलो ये फिफ्टी हो चुका है। अब टेम्पलेट कौन सा रखना है, हम रख जो भी रखना है, रेड रिबन हमने रख दिया। वो सारे सेटिंग करने के बाद हम यहाँ से क्लोज कर देंगे। चलो ये हो गई स्टैंडर्ड सेवन की एग्जाम रेडी, आपके सामने रेडी है। सिर्फ और सिर्फ आपको यहाँ क्वेश्चन ही बदलने हैं और कुछ नहीं बदलना है। ये एग्जाम रेडी हो चुकी है, सिर्फ आपको सेंड पर जाना है और वाया लिंक करना है, शॉर्ट you R L select करना है। जैसे शॉर्ट you R L बनते हैं कॉपी करेंगे और क्लोज करना है और यही यू आर एल को आपको शेयर करना है। चलो हम एक बार फिर से जाएंगे, ये हो चुका है और एक नया ब्राउजर ओपन कर लेंगे। ब्राउजर ओपन किया है, हम कंट्रोल we करते हैं, देखते हैं हमारा GoogleForm हमारे सामने आ, ये देखो स्टैंडर्ड सेवन इस तरह से आ चुका है। तो इस तरह से आप तुरंत ये सब कर सकते हो फ्रेंड्स। चलो फ्रेंड्स, I hope आपको ये अच्छा लगा होगा और आप इस तरह से एग्जाम बना पाओगे। फ्रेंड्स मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि सारे वीडियो नोटिफिकेशन में आपको अच्छी तरह से मिल पाए। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक thanks for watching. मैं हूँ Yogesh Vyas from computer digiclass. Good bye.